हेलो फ्रेंड्स, Denil Classes में आपका स्वागत है। दोस्तों, राजस्थान जीके महामैराथन क्लास टॉप 1000 प्रश्न शुरू हो चुकी है। आपको मैं टॉप 1000 प्रश्न कराऊंगा, साथ ही करंट अफेयर भी कंप्लीट कराऊंगा। तो आपको इनको अच्छे से करके चलना है, एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ सारा सब कुछ करवा के चलूँगा। GRAM SEVAK और SANGANAK की तैयारी करने वाले जाग जाओ, सिलेक्शन लेना है तो ये बेस्ट टाइम है, अच्छा अवसर है। इस टाइम जितने प्रश्न कर लिए सिलेक्शन ले लोगे, तो जाग जाओ, अच्छे से स्टडी करो। इनकी जो पीडीएफ है वो आपको Denil Classes की ऐप पर मिलेगी। टोटल ये 10 पार्ट होंगे, हर पार्ट के आपको 10 रुपये देने होंगे। मात्र 10 रुपये प्राइस रखी गई है पीडीएफ की। पीडीएफ में एक्स्ट्रा फैक्ट भी आपको दिए जाएंगे, एक्स्ट्रा फैक्ट भी वहाँ आपको मिलेंगे। तो केवल 10 रुपये में पीडीएफ मिल जाएगी। जैसे आपने फर्स्ट पार्ट परचेज किया 10 रुपये में आप कर सकते हैं, सेकंड पार्ट 10 रुपये में कर सकते हैं। अगर किसी को फर्स्ट पार्ट पसंद आए तो सेकंड भी करे, नहीं आए तो कोई ज़रूरत नहीं है। वैसे जो जितना मैंने एफर्ट लगाया है, जिस तरह से तैयार किया, आपको 100% पसंद आएगा। फिर भी अगर नहीं पसंद आए तो आपको पता है 10 रुपये में तो मैगी भी नहीं आती है। तो अच्छे से इनको कवर करके चलें, ढंग से करके चलें। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है कि हवा महल का डिजाइन निम्न में से किसके द्वारा तैयार किया गया था? हवा महल का डिजाइन, हवा महल कहाँ है? जयपुर में है। हवा महल में 5 अक्षर हैं तो 5 मंजिला है, 5 अक्षर हैं तो प्रताप सिंह ने निर्माण करवाया था, प्रताप सिंह ने निर्माण करवाया था। इसका आंसर हो जाएगा सही लालचंद उस्ताद, लालचंद उस्ताद। ऐसे ध्यान रखना, हवा महल का कलर लाल है तो लालचंद उस्ताद याद रह जाएगा। हवा महल 365 खिड़कियां हैं, 953 झरोके हैं, 365 खिड़कियां हैं, 953 झरोके हैं, आपको ध्यान रखना है। राजस्थान के उदयपुर संभाग में जिलों की संख्या कितनी है? उदयपुर संभाग में कितने जिले हैं? उदय प्रताप रांची डूबा, उदय प्रताप रांची डूबा, उदयपुर प्रतापगढ़ राजसमंद चित्तौड़गढ़ डूंगरपुर बांसवाड़ा, ये हैं कुल 6 हैं। जैसे जोधपुर संभाग में भी 6 जिले हैं, वैसे उदयपुर में भी 6 हैं, आपको ध्यान रखना है। अगला है कि कुंभलगढ़ वन्य जीव अभ्यारण्य राजस्थान के किस जिले में स्थित है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है, एग्जाम में जहां तक हो सके ये प्रश्न पूछा जाएगा। कुंभलगढ़ अभ्यारण्य राजसमंद में है, भेड़ियों के लिए प्रसिद्ध है। अब ये क्यों पूछा जाएगा? क्योंकि राजस्थान की जो 5वीं बाघ परियोजना है वो यहीं से शुरू होने जा रही है, कुंभलगढ़ से ही शुरू होगी, इसलिए ये मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न एग्जाम के लिए होगा, अच्छे से ध्यान रखना आपको। अगला है कि राजस्थान के राज्य पुष्प रोहिड़ा का वैज्ञानिक नाम क्या है? इस तरह के प्रश्न एग्जाम में पूछे जाएंगे, बेसिक क्वेश्चन है जो आपसे ज्यादा पूछे जाएंगे। GRAM SEVAK एग्जाम में बेसिक प्रश्न ढंग से करके चलने हैं आपको। राजस्थान का राज्य पुष्प रोहिड़ा, इसका साइंटिफिक नेम क्या है? टिकोमेला अंडुलेटा है, टिकोमेला अंडुलेटा आपको ध्यान रखना है।
जाखम बांध का शिलान्यास निम्न में से किनके द्वारा किया गया था? जाखम बांध कहाँ है? प्रतापगढ़ में है। राजस्थान का सबसे ऊंचा बांध है, ऊंचाई इक्यासी मीटर है। इसका इनॉग्रेशन किसने किया था आपको बताना है। तो इसका उत्तर हो जाएगा फर्स्ट मोहनलाल सुखाड़िया। मोहनलाल सुखाड़िया ने किया था। ये मोहनलाल सुखाड़िया वही हैं जिन्होंने संभागीय व्यवस्था को भी बंद कर दिया था। वापस किसने शुरू किया था? हरिदेव जोशी ने किया था। तो सुखा दिया था जो, और जोशी ने जोश जोश में शुरू किया था। इस तरह से आपको ध्यान रखना है। विश्व की प्राचीनतम वलित पर्वतमाला निम्न में से कौन सी है? अरावली पर्वतमाला विश्व की प्राचीनतम वलित पर्वतमाला है। जिस तरह से मैं आपको हजार प्रश्न करवाऊंगा, आपने भी उतने एफर्ट लगा दिए, अच्छे से उनको देख लिए, अच्छे से कर लिए, सिलेक्शन ले लोगे, कहीं नहीं अटकने वाले हो। ये हजार प्रश्न की सीरीज आपको यूट्यूब पर मिलती रहेगी। चैनल सब्सक्राइब करके रखना, बेल आइकन को प्रेस करके रखना, ताकि जैसे ही वीडियो आए आपको तुरंत उसकी अपडेट मिल जाएगी। जल महल किस झील के मध्य स्थित है? जल महल किस झील के मध्य स्थित है? मानसागर झील के मध्य जल महल स्थित है। कहाँ है जल महल? जल महल जयपुर में स्थित है, जिसका निर्माण सवाई जयसिंह ने किया था, लेकिन इसको पूरा सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। काफी कम लोग जानते हैं कि पूरा सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था, आपको ध्यान रखना है। आंसर हो जाएगा फर्स्ट मानसागर झील। कोलायत का वार्षिक मेला राजस्थान के किस शहर में आयोजित किया जाता है? कपिल मुनि का मेला कोलायत बीकानेर में होता है। कब होता है? कार्तिक की पूर्णिमा को होता है। बार बार एग्जाम में रिपीट होता है। कार्तिक पूर्णिमा कपिल मुनि का मेला। पुष्कर मेला होता है, वो भी कार्तिक की पूर्णिमा को ही होता है, आपको ध्यान रखना है। राजस्थान में स्वतंत्रता आंदोलन के दौरान गिरफ्तार होने वाली राजस्थान की प्रथम महिला कौन थी आपको बताना है। फर्स्ट कौन थी? अंजना देवी चौधरी फर्स्ट थी। अंजना देवी चौधरी फर्स्ट हो जाएगी। कोटा निम्न में से किस नदी के किनारे स्थित है? कोटा चंबल नदी के किनारे स्थित है। कोटा चंबल नदी के किनारे स्थित है, आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है। चंबल नदी निकलती कहाँ से है? चंबल नदी राजस्थान की जान है, जानापाव की पहाड़ी से निकलती है। चार बांध बने हुए हैं, ये भी आपको ध्यान रखना है। छह जिलों में बहती है, आपको पता है। कोट में बूंदी, सवाईली ढोल अपनी ट्रिक थी। आमेर का जगत शिरोमणि मंदिर किनके द्वारा बनाया गया था? आमेर में जो जगत शिरोमणि मंदिर है किन्होंने बनाया था? रानी कंकावती ने बनवाया था। ये प्रश्न भी काफी बार रिपीटेड है, रानी कंकावती ने बनाया था। बेसिक जितने करके चलोगे सिलेक्शन ले लोगे, और ऐसे सोचोगे कि इसको मैं बहुत अच्छे से बहुत ढंग से पढ़ूंगा, सारा सब कुछ पढ़ लूंगा, कुछ नहीं होना है। बेसिक अच्छे से करके चलो। ये जो हजार प्रश्न करवा रहा हूं उनको ढंग से करके चलो, सिलेक्शन ले लोगे। ज़्यादा दिमाग मत लगाओ, जैसे जैसे करवाता हूं वैसे वैसे करके चलो, एग्जाम में सिलेक्शन होगा आपका।
सांभर नमक झील से भारत का लगभग कितने प्रतिशत नमक उत्पादित होता है? लगभग पूछा है कितना होता है। वैसे हम बात करें तो 8.7 प्रतिशत होता है। लगभग की बात करें उत्तर से हो जाएगा 9 प्रतिशत होता है। खारे पानी की सबसे बड़ी झील कौन सी है? भारत की खारे पानी की सबसे बड़ी झील चिल्का झील है। कहाँ है? उड़ीसा में है, आपको ध्यान रखना है, लेगून झील है। दूसरी होगी सांभर, इसका आंसर हो जाएगा सही नौ प्रतिशत। राजस्थान में चंबल नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी है? चंबल नदी की सबसे बड़ी सहायक नदी कौन सी नदी है? बनास नदी है। कहाँ से निकलती है? खमनोर की पहाड़ियों से निकलती है। पूर्ण बहाव की दृष्टि से राजस्थान की सबसे लंबी नदी है, पूरी तरह राजस्थान में ही बहती है, आपको पता है। खमनोर की पहाड़ी राजसमंद से निकलती है, आगे जाकर चंबल में ही मिल जाती है, रामेश्वर घाट चंबल में ही मिल जाती है। तो पूरी तरह राजस्थान में बहती है, इसलिए सबसे लंबी नदी कहते हैं इसको। निम्न में से रब्बी की फसल कौन सी आपको बताना है। रब्बी की फसल कौन सी होती है? रब्बी की फसल गेहूं, जौ, चना, सरसों, ये सारी रब्बी की फसलें होती हैं। आंसर हो जाएगा द सरसों। दौसा शहर का नाम किस पहाड़ी के नाम पर पड़ा था? दौसा शहर का नाम देवगिरी पहाड़ी पर पड़ा था। दौसा शहर का नाम देवगिरी की पहाड़ी के नाम पर पड़ा था। बारह दौसा राजसमंद आपको पता है, तीन जिले 10 अप्रैल उन्नीस सौ इक्यानवे को बने थे, ये आपको ध्यान रखना है। चांद बावड़ी कहाँ है? आभानेरी दौसा में है। हर्षद माता का मंदिर कहाँ? आभानेरी दौसा में है। आंसर हो जाएगा दे। राजस्थान के किस शहर को ताम्र नगरी कहते हैं? ताम्र नगरी किस शहर को कहा जाता है? खेतड़ी को कहा जाता है। खेतड़ी झुंझुनू ताम्र नगरी के नाम से जाना जाता है। खेतड़ी राजस्थान का दूसरा हवा महल भी कहलाता है। राजस्थान का दूसरा हवा महल भी कहलाता है। अब आपको ध्यान रखना है कि खेतड़ी के महाराजा थे अजीत सिंह। अजीत सिंह ने ही स्वामी विवेकानंद को विवेकानंद नाम दिया था। इनका नाम नरेंद्र था, इनको विवेकानंद नाम खेतड़ी के महाराजा अजीत सिंह ने ही दिया था, ध्यान रखना है। अगला है कि राजस्थान के राजकीय वृक्ष का वैज्ञानिक नाम क्या है? राजकीय वृक्ष कौन सा है? खेजड़ी है। वैज्ञानिक नाम क्या है आपको बताना है। क्या है? प्रोसेसिप सिनेरेरिया है। प्रोसेसिप सिनेरेरिया है। उन्नीस सौ तिरासी में राज्य वृक्ष का दर्जा इसे मिला था। हम पर्यावरण दिवस कब मनाते हैं? तो पर्यावरण दिवस 5 जून को मनाया जाता है। आपको बताना है कि किस वर्ष तराइन का प्रथम युद्ध लड़ा गया था? तराइन का प्रथम युद्ध, द्वितीय युद्ध, दो युद्ध हुए थे। पहला कब हुआ था? ग्यारह सौ इक्यानवे में, दूसरा ग्यारह सौ बानवे में। पहले में पृथ्वीराज चौहान जीत जाते हैं, दूसरे में मोहम्मद गोरी जीत जाता है, आपको ध्यान रखना है। Annals and antiquities of Rajasthan नामक पुस्तक के लेखक कौन है? Annals and antiquities of Rajasthan कौन है? कर्नल जेम्स टोड है, जिन्हें राजस्थान के इतिहास का पिता भी कहते हैं, जिन्होंने राजस्थान को राजस्थान रायथान रजवाड़ा ये नाम दिया था। राजस्थान रायथान रजवाड़ा ये सारे नाम कर्नल जेम्स टोड द्वारा दिए गए हैं।
किस वर्ष में राजस्थान पंचायत अधिनियम को लागू किया गया था? राजस्थान पंचायत अधिनियम कब लागू हो गया था? उन्नीस सौ तिरपन में लागू हो गया था, उन्नीस सौ तिरपन में। आपसे पूछे राजस्थान में पंचायती राज व्यवस्था कब प्रारंभ हुई थी? तो 2 अक्टूबर गांधी जी के जन्म पर 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को जवाहरलाल नेहरू द्वारा नागौर के बगदरी गांव से शुरू की गई थी। पंचायती राज व्यवस्था 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को नागौर के बगदरी गांव से शुरू हुई थी, प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने शुरू की थी, आपको ध्यान रखना है। निम्न में से कौन से नेता बाबोसा कहलाते हैं? बाबोसा कौन कहलाते हैं? भैरव सिंह शेखावत बाबोसा कहलाते हैं। भैरव सिंह शेखावत को बाबोसा कहते हैं। दा साहब किसे कहते थे? दा साहब हरिभाऊ उपाध्याय को दा साहब कहते थे। त्याग भूमि समाचार पत्र के संपादक भी थे। निम्न में से किस शहर को राजस्थान का औद्योगिक शहर कहते हैं? राजस्थान का औद्योगिक शहर कौन सा कहलाता है? कोटा राजस्थान का औद्योगिक शहर कहलाता है, आपको ध्यान रखना है। कोटा का शुभंकर क्या है? उदबिलाव है। नई जलोढ़ मृदा का वर्णन करने के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? नई है तो नई जलोढ़ मृदा है, खाद होगी उसमें तो खादर है, खाद होगी खादर है, पुरानी तो बांगर, नई तो खादर, ऑप्शन बी। राजस्थान विधानसभा के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? पहले कौन थे, फर्स्ट कौन थे? तो लाल सिंह शक्तावत फर्स्ट थे, फर्स्ट उपाध्यक्ष थे, आपको ध्यान रखना है, ऑप्शन हो जाएगा बी। महाराणा फतेह सिंह जी ने अठारह सौ नवासी में के दौरे के उपलक्ष्य में देवली झील पर कन्नौट बांध का निर्माण करवाया था। कौन आया था? ड्यूक ऑफ कन्नौट आए थे। ड्यूक ऑफ कन्नौट के दौरे के उपलक्ष्य में इन्होंने देवली झील पर कन्नौट बांध का निर्माण करवाया था, ऑप्शन हो जाएगा द. किस वर्ष में बास्केटबॉल को राजस्थान का राज्य खेल घोषित किया गया था? बास्केटबॉल कब हुआ था? उन्नीस सौ अड़तालीस में राज्य खेल घोषित हुआ था। राजस्थान का राज्य खेल कौन सा है? बास्केटबॉल है। कब हुआ था? उन्नीस सौ अड़तालीस में हुआ था। बेंगू किसान आंदोलन किस वर्ष में शुरू हुआ था? बेंगू किसान आंदोलन चित्तौड़गढ़ उन्नीस सौ इक्कीस में शुरू हो गया था। उन्नीस सौ इक्कीस आंसर हो जाएगा। महाराणा प्रताप का दरबारी पंडित कौन था? कौन था? चक्करपाणी मिश्र था। चक्करपाणी मिश्र था, आपको ध्यान रखना है। महाराणा प्रताप का दरबारी था, उसने चक्कर फैलाया था, चक्करपाणी मिश्र था, आपको ध्यान रखना है। पूरे विश्व में फैलाया था। विश्व वल्लभ बुक भी उसी की है। विश्व वल्लभ, मुहूर्तमाला, व्यवहार दर्शन, राज्याभिषेक पद्धति, सारी पुस्तकें उसी की हैं। महाराणा प्रताप का जन्म किस वर्ष में हुआ था? महाराणा प्रताप का जन्म नौ मई पंद्रह सौ चालीस ज्येष्ठ शुक्ल तृतीया कुंभलगढ़ कटारगढ़ के बादल महल की जूनी कचहरी में हुआ था। इस तरह के प्रश्न आपसे एग्जाम में पूछे जाएंगे। महाराणा प्रताप से संबंधित ढंग से पढ़ना आपको। किस महाकाव्य की रचना महाकवि माघ द्वारा की गई थी? किसकी की थी? शिशुपाल वध की की थी। शिशुपाल वध, आंसर हो जाएगा ब।
देवेंद्र झाझड़िया का संबंध किस खेल से है? देवेंद्र झाझड़िया चूरू के निवासी, जेवलिन थ्रो, जेवलिन थ्रो से ये संबंधित है, आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन हो जाएगा स। हल्दी घाटी के युद्ध में मुगल सम्राट अकबर की सेना का नेतृत्व किसने किया था? हल्दी घाटी का युद्ध 18 जून 1576, गोपीनाथ शर्मा के अनुसार 21 जून 1576 किसने किया था? मान सिंह प्रथम ने किया था। मान सिंह प्रथम, आमेर के मान सिंह प्रथम ने किया था, आपको ध्यान रखना है। राजा मानसिंह आमेर में मीनाकारी की कला को प्रारंभ करने के लिए 5 कारीगर लाहौर से लेकर आए थे, ये भी आपको ध्यान रखना है। मीनाकारी कला को प्रारंभ करने के लिए 5 कारीगर लाए थे, लाहौर से लेकर आए थे। राजस्थान के वर्तमान मुख्यमंत्री श्री अशोक गहलोत का निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है? अशोक गहलोत का कौन सा है? सरदारपुरा जोधपुर है, सरदारपुरा जोधपुर, आंसर फर्स्ट हो जाएगा। निम्न में से किस देश में 2024 के ओलंपिक आयोजन होने वाला है? 2024 के ओलंपिक कहाँ होंगे? पेरिस फ्रांस में होंगे। पेरिस फ्रांस में 2024 के ओलंपिक होंगे। राजस्थान की कौन सी नदी अर्जुन की गंगा कहलाती है? अर्जुन की गंगा कौन सी नदी कहलाती है आपको बताना है। बाण गंगा अर्जुन की गंगा कहलाती है, बाण गंगा अर्जुन की गंगा कहलाती है। इसे रुंडित सरिता भी कहा जाता है, रुंडित सरिता भी कहलाती है। जयपुर का प्रसिद्ध हवा महल का निर्माण किसके द्वारा करवाया गया था? हवा महल 5 अक्षर हैं तो सवाई प्रताप सिंह ने निर्माण करवाया था, सवाई प्रताप सिंह ने। इसका निर्माण इन्होंने किस महल को देखकर करवाया था? तो खेतड़ी महल को देखकर करवाया था, इसलिए खेतड़ी राजस्थान का दूसरा हवा महल भी कहलाता है, आपको ध्यान रखना है। सवाई प्रताप सिंह एक अच्छे कवि भी थे, ये ब्रज भाषा में कविताएं भी लिखते थे, आपको ध्यान रखना है। ब्रज निधि नाम से ढूंढाड़ी और ब्रज भाषा में कविताएं लिखते थे, आपको ध्यान रखना है। किस राजपूत राजा ने गंधर्व बाईसी के नाम से विद्वानों का एक समूह बनाया था? गंधर्व बाईसी किसने बनाया था? सवाई प्रताप सिंह ने ही बनाया था। आंसर हो जाएगा फर्स्ट। राजस्थान का कौन सा लोक नृत्य केवल महिलाओं द्वारा किया जाता है? आपको बताना है। क्या चंग किया जाता है? चंग शेखावाटी में पुरुषों द्वारा किया जाता है। गेर भीलों द्वारा किया जाता है, पुरुषों द्वारा किया जाता है। ढोल नृत्य जालोर में पुरुषों द्वारा किया जाता है। तो घूमर इसका आंसर हो जाएगा, द घूमर। निम्न में से किस शहर को राजस्थान का मैनचेस्टर कहते हैं? राजस्थान का मैनचेस्टर, राजस्थान की टेक्सटाइल सिटी, राजस्थान की अभ्रक नगरी, जहां पर राणा सांगा का समाधि स्थल भी बना हुआ है। हम बात कर रहे हैं भीलवाड़ा की, भील भीलवाड़ा कहलाती है। आंसर हो जाएगा फर्स्ट। निम्न में से किस शहर में जयपुर नरेश द्वारा वेधशाला का निर्माण नहीं करवाया गया था? और हमारी तो ट्रिक थी डीजे बम, डीजे बम, डी से दिल्ली, जे से जयपुर, बी बनारस, यू उज्जैन, में मथुरा। डीजे बम हमारी ट्रिक थी, उदयपुर आंसर हो जाएगा, उदयपुर में नहीं है।
महाराणा प्रताप ने किस वर्ष में मेवाड़ की राज्य की राजगद्दी संभाली थी? किस वर्ष में संभाली थी? 1572 में संभाल ली थी। 1572 आंसर हो जाएगा। महाराणा प्रताप के पिता कौन थे? महाराणा उदय सिंह थे। माता कौन थी? माता जयवंता बाई थी। महाराणा प्रताप की माता की जय और जैसे जयवंता बाई इनकी माता थी। पत्नी कौन थी? इनकी पत्नी भी अजब थी। महाराणा प्रताप अजब योद्धा थे, पत्नी भी अजब थी। अजबदे पवार इनकी माता का नाम था, आपको ध्यान रखना है। घोड़ा, चेतक, हाथी, राम प्रसाद व लूणा। किस रणथंभौर शासक ने दिल्ली सल्तनत के जलालुद्दीन खिलजी को परास्त किया था, लेकिन अंततः 1301 में उन्हें अलाउद्दीन खिलजी से पराजित होना पड़ा था? कौन था? हमीर देव चौहान था। सिंह गमन सतपुरुष वचन कदली खिले एक बार, तिरिया तेल हमीर हट चढ़े ना दूजी बार। आपको ध्यान रखना है। 1301 ये राजस्थान का प्रथम शाखा भी था जो रणथंभौर का शाखा नाम से कहलाता है। हमीर रासो किसने लिखी थी? जोधराज व सारंगधर ने लिखी थी, आपको ध्यान रखना है। सुरजन चरित्र हमीर हट किसने लिखी थी? कवि चंद्रशेखर ने लिखी थी। सुरजन चरित्र और हमीर हट कवि चंद्रशेखर ने लिखी थी। कौन सा पुरातात्विक स्थल अपने जिले से सही सुमेलित नहीं है? कालीबंगा हनुमानगढ़ में है, बिल्कुल सही है, घग्गर नदी के किनारे है। बागोर भीलवाड़ा, बागोर की सभ्यता भीलवाड़ा कोठारी नदी के किनारे है, बिल्कुल सही है। गणेश्वर सभ्यता सीकर में है, कांतली नदी के किनारे है, बिल्कुल सही है। बेराट उदयपुर, बेराट गलत हो जाएगा। बेराट कहाँ है? जयपुर अलवर वाला क्षेत्र, तो बेराट गलत हो जाएगा। उदयपुर में परोपकारिणी सभा किसने स्थापित की थी? उदयपुर में परोपकारिणी सभा आर्य समाज के संस्थापक ने की थी। कौन है आर्य समाज के संस्थापक? स्वामी दयानंद सरस्वती हैं। आंसर हो जाएगा ब। निम्न में से किसे चक्रपाणि मिश्र द्वारा नहीं लिखा गया है? विश्ववल्लभ लिखा है, मुहूर्तमाला भी लिखा है, राज्याभिषेक पद्धति भी लिखा है, व्यवहार दर्शन भी लिखा है, देवमूर्ति प्रकरण नहीं लिखा है। आंसर हो जाएगा द, देवमूर्ति प्रकरण गलत हो जाएगा। राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ है? राष्ट्रीय सरसों अनुसंधान केंद्र कहाँ है? सेवर भरतपुर में है। सेवर भरतपुर आपको ध्यान रखना है। तबीजी अजमेर में क्या है? कमेंट बॉक्स में आंसर करना, तबीजी अजमेर में क्या है? राजस्थान में किस शहर में चौरासी खंभों की छतरी है? चौरासी खंभों की छतरी कहाँ है? बूंदी में स्थित है। बूंदी में चौरासी खंभों की स्थित छतरी है। बूंदी का शुभंकर सुरखाव है, आपको ध्यान रखना है। अजमेर शरीफ किस प्रसिद्ध सूफी संत की दरगाह है? किसकी है? ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की है। आंसर हो जाएगा सही, ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। झामर कोटड़ा रोग फास्फेट खदानें कहाँ हैं? झामर कोटड़ा कहाँ है? उदयपुर में है। उदयपुर आंसर हो जाएगा। किस शहर में दिलवाड़ा के मंदिर स्थित है? दिलवाड़ा के जैन मंदिर कहाँ के प्रसिद्ध हैं? माउंट आबू सिरोही के प्रसिद्ध हैं। महाराणा कुंभा ने विजय प्राप्त करने के बाद में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। मालवा और गुजरात की सेना पर विजय के बाद में विजय स्तंभ का निर्माण करवाया था। 122 फीट 9 मंजिला है। विजय स्तंभ इंपोर्टेंट है, ध्यान रखना है, काफी बार मैं आपको बता चुका हूं। विजय स्तंभ, कीर्ति स्तंभ, ऑप्शन हो जाएगा ब।
एक ही आंदोलन के नेता कौन थे जो 1920 में वर्तमान राजस्थान और गुजरात के आदिवासी बहुल सीमा क्षेत्रों में आंदोलनरत थे? कौन थे? मोतीलाल तेजावत थे। मोतीलाल तेजावत जो आदिवासियों के मसीहा भी कहलाते हैं, बावजी भी कहलाते हैं। आंसर हो जाएगा बे। कटिबंधु के नाम से कौन सा राजा प्रसिद्ध था? कटिबंधु कौन था? विद्वानों का आश्रयदाता होने के कारण जयानक भट्ट ने इन्हें कवि बंधु या कटिबंधु कहा था। विग्रहराज चतुर्थ की हम बात करें, इन्होंने स्वयं ने हरिकेली नामक नाटक लिखा था जो संस्कृत में लिखा था। ये भी आपको ध्यान रखना है, इंपोर्टेंट है। विग्रहराज चतुर्थ आपको अच्छे से ध्यान रखना है। अगला है कि हमीर मदमर्दन नामक साहित्य कृति के लेखक कौन हैं? हमीर मदमर्दन कौन है? जयसिंह सूरी हैं। भूताला का युद्ध का वर्णन भी इन्होंने किया था, तो जयसिंह सूरी आंसर हो जाएगा। मेवाड़ के किस शासक के समय जावर में चांदी की खान से खनन प्रारंभ हुआ था? काफी लक्की आदमी थे, लाखा थे, राणा लाखा या लक्ष्य सिंह, लक, लक्की आदमी थे, चांदी की खान निकल गई थी, आपको ध्यान रखना है। और इन्हीं के समय पिछोला झील का निर्माण भी एक बंजारे ने करवाया था, ये भी ध्यान रखना है। इस तरह की इंफॉर्मेशन आपको मैं देता रहूंगा, टॉप हजार प्रश्न करवाऊंगा, सिलेक्शन वाले प्रश्न करवाऊंगा। आपको वीडियो को जितना हो सके शेयर करना है, वीडियो लाइक करना है, चैनल पे नए हो सब्सक्राइब करके रखना ताकि कोई भी न्यू अपडेट आए तुरंत आपको मिल जाए। खानवा का प्रसिद्ध युद्ध किस वर्ष लड़ा गया था? खानवा का प्रसिद्ध युद्ध 17 मार्च 1527 रूपास तहसील भरतपुर गंभीर नदी के किनारे राणा सांगा व बाबर के मध्य हुआ था। 17 मार्च 1527 ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट। मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना कब हुई थी? मेवाड़ प्रजामंडल की स्थापना तो 1938 में हुई थी। आंसर हो जाएगा ब 1938। हर्षद माता का मंदिर कहाँ स्थित है? जहां चांद बावड़ी है वहीं हर्षद माता का मंदिर भी है, तो कहाँ है? दौसा में स्थित है। आंसर हो जाएगा द दौसा, इनमें से कोई नहीं, दौसा होगा इसका आंसर। धरती धोरारी किस कवि की रचना है? सुजानगढ़ चूरू के थे ये। धरती धोरारी, पाथल और पीथल, मिंजर, अरे घासरी रोटी, सबद, ये सारी इन्हीं की रचना है। कुकू भी इन्हीं की रचना है। हम बात करें कन्हैयालाल सेठिया की, आंसर हो जाएगा द कन्हैयालाल सेठिया। लीलटांस भी इन्होंने लिखी थी, रमणिया रा सोठा भी इन्होंने लिखी थी। संत रैदास की छतरी कहाँ पे है? संत रैदास की छतरी कहाँ है? जहाँ मीराबाई की छतरी है उन्हीं के सामने इनके गुरु संत रैदास की छतरी भी है। हम बात करें चित्तौड़, चित्तौड़ के दुर्ग में है, पास में ही सतबीस देवरी भी है, कालका माता मंदिर भी है। सारी डिटेल आपको ध्यान रखनी है। कृपाल सिंह किस कार्य के लिए जाने जाते हैं? कृपाल सिंह शेखावत है ब्लू पोट्री के लिए जाने जाते हैं। ब्लू पोट्री कहाँ की प्रसिद्ध है? जयपुर की ब्लू पोट्री काफी प्रसिद्ध है।
अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय उदयपुर का पॉलिटिकल एजेंट किसे नियुक्त किया गया था? राजस्थान में होते थे AGG, agent to governor general. अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय कौन था? जॉर्ज पैट्रिक लॉरेंस था। एजीजी का अधीन होते थे पीए, पॉलिटिकल एजेंट। उदयपुर का कौन था? उदयपुर में शावर्स चलते हैं, तो उदयपुर का शावर्स था, आपको ध्यान रखना है। कर्नल ईडन जयपुर का था, आप ध्यान रखना। ऑप्शन हो जाएगा बे मेजर शावर्स। किस सभ्यता से हाथ से बुने हुए वस्त्र प्राप्त हुए हैं? हाथ से बुने हुए वस्त्र कहां से मिले हैं? बेराट से मिले हैं, बिल्कुल मिले हैं। बालाथल से मिले हैं, बिल्कुल मिले हैं, मतलब दोनों से ही मिले हैं, दोनों इसका आंसर हो जाएगा ए व बे दोनों। राजस्थान के किस जिले में सांसी जनजाति पाई जाती है? सांसी कहाँ पाए जाते हैं सर्वाधिक? सांसी सर्वाधिक भरतपुर में पाए जाते हैं। जनजातियों से संबंधित आपके अलग से ही टॉपिक दे रखा है, ढंग से करके चलने हैं आपको। मानसी वाकल परियोजना किस जिले में स्थित है? मानसी वाकल परियोजना कहाँ की है? उदयपुर की मानसी वाकल परियोजना है। सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना कहाँ की है? सोम कमला अंबा सिंचाई परियोजना कहाँ की है? डूंगरपुर की है, ध्यान रखना है, डूंगरपुर की है। मंदिरों और स्थानों के निम्न जोड़ों में से किस जोड़े का सही मिलान नहीं हुआ है? ओसिया के मंदिर जोधपुर है, बिल्कुल सही है, काफी प्रसिद्ध है। सालासर मंदिर चूरू है, बिल्कुल सही है, प्रसिद्ध है। रणकपुर जैन मंदिर पाली है, मथाई नदी के किनारे है, धर्नक शाह ने निर्माण करवाया था, शिल्पकार दीपाक था। जगदीश मंदिर भीलवाड़ा में, ये गलत हो जाएगा, जगदीश मंदिर तो उदयपुर में स्थित है। मातृकुंडिया मंदिर किस जिले में है? मातृकुंडिया कहाँ है? चित्तौड़गढ़ में स्थित है। आंसर हो जाएगा द चित्तौड़गढ़. भील समुदाय द्वारा निम्न में से कौन सा लोक नृत्य किया जाता है? भीलों द्वारा कौन सा किया जाता है? गैर नृत्य भीलों द्वारा किया जाता है। आंसर हो जाएगा स गैर। स्वतंत्रता सेनानी विजय सिंह पथिक निम्न में से किस समाचार पत्र के संपादक थे? विजय सिंह पथिक, जिनका मूल नाम भूप सिंह गुजर था, उत्तर प्रदेश के गुठावली के थे वो। तो इन्होंने क्या लिखा था? राजस्थान केसरी लिखा था। <coughs> राजस्थान केसरी इन्होंने लिखा था। आंसर हो जाएगा ब राजस्थान केसरी। चारों ओर से पहाड़ियों से घिरे हुए उदयपुर बेसिन को स्थानीय भाषा में किस नाम से जाना जाता है? उदयपुर का चारों तरफ पहाड़ियों से घिरा हुआ क्षेत्र गिरवा कहलाता है और यह क्षेत्र तस्तरी नुमा है, तस्तरी नुमा ये क्षेत्र है। बांकर क्या है? सिरोही में तेज ढाल वाली पहाड़ियां बांकर कहलाती हैं, लेकिन इसराना बांकर, रोजा बांकर, झारोला बांकर जालोर में है, ध्यान रखना है। राजस्थान में मावठ द्वारा होने वाली वर्षा किस फसल के लिए वरदान मानी जाती है? भूमध्य सागरीय चक्रवातों से होने वाली वर्षा मावठ शीत ऋतु में होती है। गेहूं, जौ, चना, सरसों इनके लिए वरदान होती है। गेहूं के लिए गोल्डन ड्रॉप्स मानी जाती है। ऑप्शन हो जाएगा फर्स्ट गेहूं।
राजस्थान में अपनी प्रथम वन नीति किस वर्ष अपनाई थी? राजस्थान ने वन नीति कब अपनाई थी आपको ध्यान रखना है। 18 फरवरी 2010 को राजस्थान की प्रथम वन नीति आई थी, 18 फरवरी 2010। इसके अनुसार राजस्थान के कुल भूभाग के 20% भाग पर वनों का होने का लक्ष्य रखा गया था। आंसर हो जाएगा ए 2010। निम्न में से कौन सा किला गढ़ बीठली के नाम से भी जाना जाता है? बीठली की पहाड़ी पर होने के कारण से गढ़ बीठली भी कहते हैं। बीठली की पहाड़ी पर है इसलिए गढ़ बीठली कहलाता है। तारागढ़ अजमेर, तारागढ़ अजमेर आंसर होगा। एक तारागढ़ बूंदी में भी आपको ध्यान रखना है। राजस्थान के किस किले में त्रिनेत्र गणेश मंदिर है? कहां पर है? रणथंभौर में त्रिनेत्र गणेश मंदिर है। गणेश चतुर्थी को जहां मेला भरता है। विभिन्न कला स्वरूपों और स्थानों के जोड़ों में कौन सा आपको बताना है जो मेल खाता है, सही है। थेवा कला जोधपुर की प्रसिद्ध है क्या? थेवा कला तो प्रतापगढ़ की प्रसिद्ध है। उस्ता कला, उस्ता कला बीकानेर की प्रसिद्ध है। कुंदन कला, कुंदन कला तो जयपुर की प्रसिद्ध है, तो ये सही भी है, कुंदन कला जयपुर की प्रसिद्ध है। जस्ता से निर्मित बादला की बोतलें ये जोधपुर की प्रसिद्ध है। आंसर इसका ये सारे गलत हैं, केवल स कुंदन कला जयपुर सही है। राजस्थान की कौन सी शैली श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी चित्रकला आधारित प्राचीन संग्रह है? मेवाड़ चित्रकला शैली का सबसे प्राचीन चित्रित ग्रंथ कौन सा है? श्रावक प्रतिक्रमण सूत्र चूर्णी है। किसने लिखा था? चित्रकार कमलचंद द्वारा लिखा था। यह राजस्थान में ताड़पत्र पर चित्रित प्रथम उपलब्ध ग्रंथ भी है, आपको ध्यान रखना है। आंसर हो जाएगा ए मेवाड़। निम्न में से कौन सा आपको बताना है जो गलत है? जल महल जयपुर में है, सही है। एक थंबा महल जोधपुर में है, सही है। जूनागढ़ का किला बीकानेर में है, सही है। लोहागढ़ अलवर में है, गलत है। लोहागढ़ कहाँ है? मिट्टी का किला जिसे हम बोलते हैं, भरतपुर में है। बांसवाड़ा का मानगढ़ धाम किस समुदाय से संबंधित है? बांसवाड़ा का मानगढ़ धाम राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहाँ है? आपको भीलों से संबंधित है, बांसवाड़ा में है। आंसर हो जाएगा ब भील। 1938 में जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष निम्न में से कौन थे? जयपुर प्रजामंडल के अध्यक्ष कौन थे? जमनालाल बजाज थे। 1938 की बात करें। 1931 में कर्पूरचंद पाटनी और जमनालाल बजाज ने जयपुर प्रजामंडल की स्थापना की थी, आपको ध्यान रखना है। पलाया झीलें राजस्थान के किस भौगोलिक अंचल में मिलती हैं? कहाँ मिलेंगी? रेगिस्तान साइड मिलेंगी, थार के मरुस्थल में मिलेंगी। पलाया झील क्या होती है? दो बालू का स्तूपों के मध्य निम्न भूमि क्षेत्र जहां वर्षा का जल एकत्रित हो जाने के कारण अस्थायी झील का निर्माण हो जाता है उसे ही पलाया झील कहते हैं। जब ये क्षेत्र सूख जाता है तब दलदली क्षेत्र रन या टाट कहलाता है, और जब ये मैदानी भागों में बदल जाता है तो इसे बालसन के मैदान कहते हैं। और यहाँ पे जो कृषि की जाती है उसे खड़ीन कृषि कहते हैं। प्राचीन काल में जैसलमेर के पालीवाल ब्राह्मणों द्वारा की जाने वाली कृषि खड़ीन कृषि कहलाती है। सारी डिटेल आपको ध्यान रखना है। आंसर हो जाएगा ब थार का मरुस्थल। 80 प्रश्न हो गए।
स्थानांतरित कृषि को राजस्थान में किस नाम से जाना जाता है? झूमिंग कृषि बोलते हैं। स्थानांतरित कृषि को झूमिंग बोलते हैं, आपको ध्यान रखना है। संत पीपाजी का जन्म कौन मतलब संत पीपाजी का जन्म कहाँ हुआ था आपको बताना है। गागरोन में हुआ था। गागरोन का किला कहाँ है? झालावाड़ में है। गागरोनी तोता काफी प्रसिद्ध है, झालावाड़ का शुभंकर भी है। गागरोन का किला काली सिंध व आहू नदियों के संगम पर बना हुआ है, यह भी आपको ध्यान रखना है। बेणेश्वर मेला का आयोजन किस दिन किया जाता है? बेणेश्वर मेला नेवटापुरा गांव डूंगरपुर, सोम माही जाकम त्रिवेणी संगम होता है, आपको ध्यान रखना है। माघ की पूर्णिमा को यहाँ पर मेला बढ़ता है जो आदिवासियों का कुंभ कहलाता है। आंसर हो जाएगा ए माघ पूर्णिमा। राय सिंह की प्रशस्ति का संबंध किससे है? राय सिंह की प्रशस्ति किससे है? बीकानेर के शासकों से है, बीकानेर से इसका संबंध है। कदम दास या केमास किस राजा के समय उनके मुख्यमंत्री थे? किसके थे? पृथ्वीराज चौहान तृतीय थे। पृथ्वीराज तो चौहान तृतीय आंसर होगा। निम्न में से कौन से शासक अभिनव भरताचार्य के नाम से प्रसिद्ध थे? कौन थे? महाराणा कुंभा थे, महाराणा कुंभा। कुंभलगढ़ दुर्ग के प्रमुख शिल्पी कौन थे? कुंभलगढ़ दुर्ग प्रमुख शिल्पी मंडन था। कहाँ है? राजसमंद में है। कुंभलगढ़ का दुर्ग राजसमंद में है। अरावली पर्वत की सबसे ऊंची ऊंचाई किस जिले में है? अरावली पर्वत है उसकी सबसे ज्यादा ऊंचाई कहाँ मिलेगी आपको? जहां पे गुरु शिखर है। गुरु शिखर कहाँ है? माउंट आबू सिरोही में है। राजस्थान की सबसे ऊंची चोटी चोटी भी है ये। गुरु शिखर को कर्नल जेम्स टोड ने संतों का शिखर भी कहा है, आपको ध्यान रखना है। आंसर हो जाएगा ए सिरोही। आपको गलत युगम की पहचान करनी है। सिरोही अचलगढ़ बिल्कुल सही है, अजमेर तारागढ़ ये भी सही है, जयपुर खोचोटी सही है, सीकर गुरु शिखर गलत हो जाएगा। सीकर गुरु शिखर नहीं है, गुरु शिखर तो सिरोही में आपको ध्यान रखना है। रघुनाथगढ़ है वो सीकर में है। मंदिर और स्थान के निम्न जोड़ों में से कौन सा जोड़ा सही ढंग से मेल नहीं खाता? सास बहू का मंदिर टोंक में है क्या? सास बहू का मंदिर तो उदयपुर में है। कपिल मुनि का मंदिर कोलायत में है, सही है। गोविंद देव जी का मंदिर जयपुर में सही है। एकलिंग जी का मंदिर उदयपुर में सही है। सास बहू मंदिर गलत हो जाएगा। आभानेरी मंदिर कहाँ है? जहाँ पे हर्षद माता का मंदिर है वहीं आभानेरी है, तो आभानेरी दौसा में है। वीर विनोद पुस्तक के रचयिता कौन है? वीर विनोद के लेखक कविराज श्यामलदास हैं। कविराज श्यामलदास मेवाड़ के महाराणा सज्जन सिंह के दरबारी कवि थे। सूर्यमल मिश्रण, वंश भास्कर, छंद मयूख, बलवंत विलास, धातु रूपावली सारी सूर्यमल मिश्रण की हैं। बूंदी के महाराव राम सिंह के दरबारी कवि थे। कन्हैयालाल सेठिया हम चर्चा कर चुके हैं। निम्न में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? सोजत पाली मेहंदी प्रसिद्ध है, बिल्कुल प्रसिद्ध है। लहसुन बारा का प्रसिद्ध है, बिल्कुल प्रसिद्ध है। इसबगोल जालोर का प्रसिद्ध है, बिल्कुल प्रसिद्ध है। किन्नू बूंदी का, ये गलत हो जाएगा। किन्नू तो श्री गंगानगर के प्रसिद्ध हैं।
नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी की मूर्ति को किसने प्रतिष्ठित करवाया था? नाथ द्वारा में श्रीनाथ जी महाराजा राज सिंह ने करवाया था। महाराजा राज सिंह ने, राजसमंद झील आपने नाम सुना होगा, तो महाराजा राज सिंह ने करवाया था। 30 मार्च उन्नीस सौ उनचास को स्थापित व्रत राजस्थान के प्रथम मुख्यमंत्री प्रधानमंत्री कौन थे आपको बताना है। व्रत के कौन थे? व्रत राजस्थान संघ चौथा हो जाएगा इसमें, तो व्रत के कौन थे? शोगो मा ही, ही से होगा हीरालाल शास्त्री, तो हीरालाल शास्त्री इसका आंसर हो जाएगा। निम्न में से किस जिले से चंबल नदी नहीं गुजरती है? चंबल नदी कहां से गुजरती है? चित्तौड़गढ़ से प्रवेश करती है, कोट में बूंदी, सवाईली ढोल। धौलपुर से किससे नहीं गुजरती है? झालावाड़ से नहीं गुजरती है, झालावाड़ इसका आंसर होगा। कोट में बूंदी, सवाईली ढोल, झालावाड़ से नहीं गुजरती है। निम्न में से किसने माउंट आबू के राजस्थान में विलय में महत्वपूर्ण योगदान दिया था? किसने दिया था? गोकुल भाई भट्ट ने दिया था, गोकुल भाई भट्ट। राजस्थान का जलियांवाला बाग नाम से प्रसिद्ध मानगढ़ धाम किस जिले में है? मानगढ़ धाम कहाँ है? बांसवाड़ा में मानगढ़ धाम जो राजस्थान का जलियांवाला बाग हत्याकांड कहलाता है। राजपूताना नाम का प्रयोग सर्वप्रथम कब और किसने किया था? राजपूताना नाम का प्रयोग टोड ने नहीं किया था, आपको ध्यान रखना है। जॉर्ज थॉमस ने किया था, 1800 ईस्वी में किया था। जॉर्ज थॉमस ने राजस्थान के लिए राजपूताना शब्द का प्रयोग किया था। अंतिम प्रश्न हमारे पास, वातारी फुलवारी नामक ग्रंथ के रचयिता कौन है? वातारी फुलवारी विजयदान देथा हैं, विजयदान देथा है इसके। ये 100 प्रश्न हो गए, इसको ढंग से अच्छे से आपको देखना है, वापस रिपीट कर लेना। Denil Classes की ऐप पर मात्र दस रुपए में आपको इसकी पीडीएफ मिलेगी, एक्स्ट्रा फैक्ट के साथ मिलेगी। इन 100 प्रश्नों से लगभग आपके 200 से 300 प्रश्न कवर हो जाएंगे। राजस्थान जीके दी बेस्ट हो जाएगा। GRAM SEVAK SANGANAK ये एग्जाम है, यहाँ पे ये प्रश्न आपको सीधे सीधे देखने को मिल सकते हैं, अच्छे से इनको करके चलना है। इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में जितना हो सके शेयर करें, वीडियो लाइक करें। Denil Classes यूट्यूब चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि कोई भी न्यू अपडेट आए आपको तुरंत मिल जाए। धन्यवाद।